मैग्नेटाइट अर्थात चुंबिज प्राकृतिक दृष्टि से प्राप्त होने वाला चुंबक है। इस लोहे के छड़ को चुंबकीय बनाने के लिए हम इसे दूसरे चुंबक के साथ घिसते हैं। वैसे तो हम सुई को भी चुंबक में बदल सकते हैं। उसे चुंबक के एक छोर के साथ घिस दें। अच्छे परिणाम पाने के लिए एक ही दिशा में घिसते रहना उचित होता है, आगे पीछे की ओर नहीं। सुई को लगभग सौ बार एक ही दिशा में घिसना पड़ता है। इससे सुई चुंबकीय हो जाएगी और अन्य चुंबकीय पदार्थों जैसे पिन्स आदि को आकर्षित कर पाएगी। इस चुंबकत्व को प्रेरित किया हुआ चुंबकत्व कहते हैं। इस प्रकार से निर्माण किया गया चुंबकत्व बहुत कम समय के लिए टिकता है। क्या हम चुंबक बनाने के लिए सुई की जगह किलों का इस्तेमाल कर सकते हैं? आपने बाजार में इस प्रकार के चुंबकीय कंपास अवश्य देखे होंगे। इनका इस्तेमाल दिशा दिखाने के लिए होता है। जब हम सुई में चुंबकत्व निर्माण करते हैं, तब हम इसी प्रकार का कंपास बना सकते हैं। इसके लिए एक बोतल का ढक्कन लेकर उसमें सुई घुसा लें। अब इस ढक्कन को पानी से भरे एक बर्तन में रखें, जिससे वो उत्तर दक्षिण दिशा में अपने आप को संरेखित कर लेगा। सुई का नुकीला छोर दक्षिण दिशा दर्शाता है और सुई की आंख वाला छोर उत्तर दिशा दर्शाता है। क्या हम चुंबक से चुंबकत्व निकाल सकते हैं? अगर उसे गर्म करें या फिर बहुत समय तक हथौड़े से उस पर वार करते रहें तो वो पदार्थ अपना चुंबकत्व खो देता है। अब जरा सोचिए, अगर हमने इस चुंबकीय सुई को बीच में तोड़ दिया तो क्या होगा? पहले चिमटे की मदद से हल्के से सुई के दो टुकड़े करेंगे, बाद में बोतल के ढक्कन में एक-एक भाग को रखेंगे। आश्चर्य की बात है कि उत्तर ध्रुव और दक्षिण ध्रुव दर्शाने की बजाय ये दोनों भाग दो स्वतंत्र चुंबकों की तरह काम कर रहे हैं। उत्तर ध्रुव और दक्षिण ध्रुव को अलग करने के लिए हम चुंबक को बीच में से काट नहीं सकते हैं। अगर हमने उसे काटा तो हमें दो स्वतंत्र चुंबक प्राप्त होंगे। अब हम सुई को तीन भागों में विभाजित कर इस बात पर यकीन कर सकते हैं। अब सोचें कि यदि हमने दो चुंबकों को जोड़ा तो क्या होगा? क्या वे स्वतंत्र चुंबकों की तरह काम करेंगे? चलिए अब हम दो चुंबकों को एक साथ रखेंगे और हम देख सकते हैं कि ये दोनों चुंबक एक चुंबक के समान काम करते हैं।
हमने वस्तुओं में चुंबकत्व लाने के लिए क्या करना पड़ता है और उनके चुंबकत्व को खत्म करने के लिए किन तंत्रों का उपयोग करना पड़ता है, इसके बारे में विस्तार से जाना।